रेजोनेंस से मैं Devesh Gupta, faculty social science. अभी हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो current affairs से संबंधित विषय है और current affairs से संबंधित इस विषय में कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी क्लियर होंगे जो एग्जाम में आपके लिए महत्वपूर्ण बने रहेंगे, वो मैं आपको हाईलाइट करूंगा। और जिस विषय को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसे हमने जो नाम दिया है, जो हेडिंग दी है, वो दी है प्रधानमंत्री। जो हेडिंग दी है स्टूडेंट्स, वो जो दी है वो दी है हमने प्रधानमंत्री की यूनान यात्रा। तो यहाँ पर जो प्रधानमंत्री की यूनान यात्रा है, हाल ही में रिसेंटली ही <clears throat> भारत के प्रधानमंत्री ने एक दिवसीय दौरा यूनान का किया। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये यूनान जो है, ये यूनान नामक जो कंट्री है, इसी को वर्तमान में किस नाम से भी जाना जाता है, ग्रीस के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ पर हम लोगों ने एक स्लाइड शो की शेयर की है, तो वो उस यात्रा से संबंधित ही है। दोनों देशों के प्रधानमंत्री इसमें दिखाए गए हों। तो कुल मिलाकर के current affairs से रिलेटेड इस विषय में जो सबसे बाद में मैं आपसे शेयर करूंगा वो ये शेयर करूंगा कि आखिर इस यात्रा के दौरान, इस यात्रा के फलस्वरूप जो एक दिवसीय यात्रा थी, उस यात्रा पर समझौते क्या-क्या हुए। तो जिन जिन क्षेत्रों में समझौते हुए वो आपको ध्यान रखने हैं और वो प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं, वो इम्पोर्टेंट बन जाते हैं। तो प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन, चाहे वो स्टैटिक जीके से हो, करंट जीके से रिलेटेड हो, ये हमारे current affairs के साथ हमारे चर्चा में रहे, हम लोग उनको पढ़ते रहें, ये भी हमारा उद्देश्य होता है। इसके अलावा ये जो आर्टिकल हमें बता रहा है करंट का विषय है, उसकी जो इंपॉर्टेंस है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो हम भी यहाँ पर शेयर करेंगे, आखिर इस यात्रा की इंपॉर्टेंस क्या है। तो देखेंगे यहाँ पर एक तरफ तो दिखाएं भारत के प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi दिखाया है और दूसरी तरफ जो दिखाएं हम लोगों ने वो ग्रीस के जो प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री क्रियाकोस मित्सोटाकिस। तो क्रियाकोस मित्सोटाकिस वर्तमान के प्रधानमंत्री है। अब देखो जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनके लिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यहाँ पर वो इस लाइन को अंडरलाइन कर लें। जो जो वर्तमान में जो ग्रीस के जो प्रधानमंत्री है वो कौन है, वो ग्रीस के जो प्रधानमंत्री है वो है क्रियाकोस मित्सोटाकिस। तो यहाँ पर इस नाम को वो नोट कर ले, क्योंकि प्रधानमंत्री की हाल ही में यात्रा हुई तो ये नाम महत्वपूर्ण बना रहेगा, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व में भी आ सकता है, ये चर्चित व्यक्तित्व में भी आ सकता है, क्योंकि ग्रीस का दौरा एक दिवसीय दौरा महत्वपूर्ण भी माना जा रहा है। तो प्रधानमंत्री ने एक दिवसीय जो ग्रीस का जो दौरा किया उसकी वैश्विक लेवल पर इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में डिस्कस करते हुए कुछ क्वेश्चंस हम लोग क्लियर करेंगे। अब देखिए प्रधानमंत्री की यूनान यात्रा जो बताई गई है, तो मैं आपको ये बता दूं पहले तो मात्र ये कैसी एक दिवसीय यात्रा थी। तो एक दिवसीय यात्रा पर प्रधानमंत्री कहां पर गए थे, ग्रीस पर गए थे, यूनान गए थे। अब मैंने यहाँ जो आपको शो किया है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इस यात्रा की इंपॉर्टेंस क्या है, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। एक तरफ तो मैंने यूनान को शो किया है, यूनान की जो राजधानी है वो क्या है, एथेंस है। तो देखिए मैंने आपसे ये कहा था स्टैटिक जीके के चर्चित स्थल जो रहेंगे, चर्चित स्थल रहेंगे, स्टैटिक जीके के क्वेश्चन क्लियर होंगे। यूनान की जो राजधानी, ग्रीस की जो राजधानी है वो क्या है, एथेंस है। नई दिल्ली भारत की राजधानी यहाँ पर मैंने शो की है। इसके अलावा जो तीन देश और यहाँ शो किए वो पाकिस्तान शो किया है, तुर्की बताया है, अजरबैजान बताया है। इन तीनों देशों की एक तिकड़ी बन चुकी है, तीनों देशों का एक अघोषित अनौपचारिक गुट बन चुका है। तो अगर हम यहाँ पर कहें तो ये तीन जो देश है इसमें एक पाकिस्तान है, राजधानी के रूप में इस्लामाबाद। तुर्की की बात की जाए तो आप नोट कर सकते हैं तुर्की की राजधानी क्या है, अंकारा है। और अजरबैजान की राजधानी की बात की जाए तो वो क्या है, बाकू है। तो तीन देशों की जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, तुर्की की राजधानी अंकारा और अजरबैजान की जो राजधानी है वो क्या है, बाकू है। अब यहाँ पर ये एक अनौपचारिक तिकड़ी जो बन चुकी है, तो यहाँ पर क्या महत्व है इस यूनान यात्रा का, जो एक दिवसीय यूनान यात्रा की गई, इसको समझेंगे। देखिए, इस यूनान की जो यात्रा है उससे भारत का रणनीतिक मोर्चा मजबूत हुआ है। अब देखिए, रणनीतिक मोर्चा मजबूत कैसे हुआ है, इसके संदर्भ में हम लोग यहाँ पर इसको समझेंगे कि कहीं ना कहीं भारत का लगातार प्रभाव बढ़ रहा है। कहाँ पर, मध्य एशिया में और मध्य पूर्व, सॉरी, मध्य पूर्व एशिया में। तो एक तो मध्य एशिया में भारत का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, उसको देख करके यहाँ पर ये लोग चिंतित हैं। कहीं ना कहीं पाकिस्तान की बात की जाए, तुर्की की बात की जाए, अजरबैजान की बात की जाए, ये ऐसे कंट्री हैं जो कहीं ना कहीं चिढ़े हुए हैं या यूं कहें कि ये लोग चिंतित हो गए भारत के बढ़ते हुए प्रभाव से। अब यूनान जैसे देश या एथेंस के भी जो एक दिवसीय यात्रा भी प्रधानमंत्री के द्वारा की गई, उस देश के साथ 2022-23 में देखिए हमारे व्यापार की इंपॉर्टेंस दोनों देशों के बीच 160 अरब रुपए का व्यापार है। आपको ये बता दूं कि व्यापार अभी जो माना जाता है, विशेष कह रहे हैं यूनान के पक्ष में ज्यादा है हालांकि, लेकिन दोनों देशों के बीच में जो व्यापार है वो यहां पर कितना बताया गया, 2022-23 का बताया गया है, और वो कितना बताया गया, 160 अरब रुपए का व्यापार हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंस है हमारे रिश्तों की कि हमारे लिए ग्रीस की इंपॉर्टेंस क्या वर्तमान में है। अब देखिए, ग्रीस की इंपॉर्टेंस की बात की जाए, ये जो ग्रीस की बात की जा रही है यूनान की, पिछले कुछ दिनों पहले ही भारत के साथ यूनान ने अपना सबसे बड़ा नौसेना संयुक्त युद्धाभ्यास भी किया। तो स्वाभाविक सी बात है कि अगर यूनान की बात की जाए तो उसका सबसे बड़ा नौसैनिक युद्धाभ्यास उसने भारत के साथ मिलकर के किया, तो हमारे रिश्ते आपस में मजबूत हो रहे हैं। हम हमने इस देश के साथ अपने रिश्तों को मजबूत भी किया है। कहीं ना कहीं हमें एनकाउंटर करना है किसको, इस तिकड़ी को, क्योंकि पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान मध्य एशिया में और मध्य पूर्व एशिया में भारत के बढ़ते प्रभाव से चिंतित है। अब देखिए यहाँ पर इन तीनों की एक अनौपचारिक गुट कैसे बन चुका है, चाहे तुर्की की बात की जाए, अजरबैजान की बात की जाए, कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान के साथ हैं, तो स्पष्ट रूप से तुर्की और अजरबैजान कश्मीर मुद्दे पर अपना मत रखते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ हैं, तो पाकिस्तान के साथ अपनी वो सहमति बताते हैं कश्मीर मुद्दे पर, तो भारत विरोधी विचार तो उनका पहले से बना हुआ है, चाहे वो तुर्की हो चाहे अजरबैजान हो। और वहीं पर देखें चाहे सैन्य मोर्चे की बात आ जाए, सैनिक गतिविधि की बात आ जाए, तुर्की सैन्य मोर्चे पर अभी भी हमेशा किसके साथ खड़ा दिखाई देता है? पाकिस्तान के साथ खड़ा दिखाई देता है। इसके अलावा हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि तुर्की संयुक्त राष्ट्र में भी कश्मीर का मुद्दा उठा चुका है। तो कश्मीर का मुद्दे की जो बात की जाए तो पाकिस्तान के साथ तो है ही है। हालात तो ये हैं कि तुर्की जो है वो संयुक्त राष्ट्र में भी कश्मीर का मुद्दा उठा चुका है। तो अब आप समझ सकते हैं ये तीन नेशन जो हैं ये यहाँ पर एक ऐसी तिकड़ी बन चुकी हैं कि इनको एनकाउंटर करना, इनको, इनके लिए, इनके सामने अपना प्रभाव बढ़ाना बहुत जरूरी था। और आखिर इसी संदर्भ में किस देश की यात्रा वहाँ पर की गई है? यूनान की यात्रा वहाँ पर की गई है। तो देखेंगे यहाँ पर यूनान की यात्रा हुई है हाल ही में। अगला हम पॉइंट देख रहे हैं यहाँ पर, अब एक ऐसा विवाद जो चर्चा में रहता है वो जीके आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, उसकी नाम की हम चर्चा करेंगे यहाँ पर, उसकी भौगोलिक स्थिति को भी हम समझेंगे। अब देखिए महाशक्तियों की तर्ज पर, तो जो भी महाशक्तियाँ हैं विश्व की, जो बड़े राष्ट्र हैं जिनकी शक्ति ज्यादा है, जो आर्थिक रूप से सैन्य रूप से सक्षम माने जाते हैं, जिन्हें महाशक्तियाँ कहा जाता है, उन राष्ट्रों की तर्ज पर अपनी रणनीतिक साझेदारी उन देशों के साथ भारत बढ़ा रहा है जो उसके हितों को साझा करते हैं। तो अब भारत की बात की जाए तो भारत ने अपनी रणनीतिक साझेदारी किसके साथ बढ़ा दी है? ग्रीस के साथ बढ़ा दी है। यहाँ पर एक कंट्री को मैं शो कर रहा हूं, वो ग्रीस है, इसी को क्या कहा जाता है? यूनान कहा जाता है। तो कुल मिलाकर देखिए ग्रीस और यूनान और तुर्की की जब बात की जा रही है, दोनों के बीच पुरानी दुश्मनी है। तो कहीं ना कहीं वो तुर्की जो तिकड़ी का एक भाग बन चुका है, पाकिस्तान के सुर में सुर मिलाता है, इसको बैलेंस करना जरूरी था और इस बैलेंस करने के संदर्भ में ही एक दिवसीय यात्रा यहाँ पर की गई है। अब देखिए यहाँ पर कौन सा देश है, ये मैंने आपको शो किया है, तुर्की है। तो भौगोलिक स्थितियों में आपको तुर्की की स्थिति दिखाई दे रही है, ग्रीस यूनान की स्थिति दिखाई दे रही है। इन दोनों के बीच जो दुश्मनी पुरानी है तो हमारे लिए इसका फायदा है। अगर तुर्की से उसकी दुश्मनी पुरानी है तो यूनान से दोस्ती में हमें फायदा है, कहीं ना कहीं कूटनीतिक रणनीति हमारी ये होगी। दोनों देशों के बीच अगर विवाद की बात की जाए तो ग्रीस के कई द्वीपों पर तुर्की अपना दावा दावा करता है। तो कुल मिलाकर अगर हम लोग बात करते हैं तो ग्रीस के कई ऐसे द्वीप हैं जिन पर तुर्की अपना दावा करता है। तो ग्रीस और तुर्की के बीच तो विवाद पहले से ये दोनों दुश्मनी की स्थिति में तो पहले से ही मौजूद है, तो हमारे लिए ग्रीस यात्रा का फायदा होगा। कुछ समय पूर्व एजियन सागर में तो युद्ध के बादल महराने मंडराने लगे थे, तो एजियन सागर में ऐसी स्थिति बन गई कि अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो एजियन सागर कहाँ पर है, ये आपके लिए भौगोलिक जीके के लिए या फिर भूगोल वाली जीके के लिए महत्वपूर्ण रहेगा।
और कुछ समय एजियन सागर में युद्ध के बादल मंडराने लगे थे। तो एजियन सागर में जो विवाद है वो किन देशों के बीच में? एक तो तुर्की है और दूसरा विवाद, दूसरा देश कौन सा है? यूनान है, ग्रीस है। तो कुल मिलाकर एजियन सागर की भौगोलिक स्थिति हम लोग यहाँ देख लेते हैं। एक तरफ मैंने तुर्की को शो किया है, एक तरफ ग्रीस को शो किया है और एक तरफ मैंने यहाँ क्या बताया, एजियन सी को शो किया है। तो कुल मिलाकर भूमध्य सागर वाले क्षेत्र में, तो भूमध्य सागर के पास की बात की जा रही है, भूमध्य सागर वाले क्षेत्र में जो वो एजियन सी है ये ग्रीस और तुर्की के बीच विवाद का विषय है, यहाँ के द्वीप विवाद का विषय है। एजियन सी किन देशों के मध्य स्थित है? ग्रीस और तुर्की के मध्य स्थित है, ये आप ध्यान रखेंगे। और अगर हम लोग यहाँ बात करें तो ये किसके निकट है? मेडिटेरियन सी के निकट है। अब आपका जीके का एक क्वेश्चन हमेशा के लिए क्लियर हो गया है, आखिर एजियन सी का जो डिस्प्यूट है, एजियन सी का जो विवाद है वो किन देशों के मध्य के, के बीच में है। तो मैंने आपको बता दिया, यहां पर स्थित कुछ द्वीपों पर यूनान का जो अधिकार बना हुआ है उसको लेकर आपत्ति करता है तुर्की, अपना अधिकार उनके ऊपर जताता है, ये विवाद का विषय है। एजियन सी विवाद किन देशों के बीच है, एक अच्छा क्वेश्चन आपका क्लियर हुआ है। अब देखेंगे यहां पर इस पूरे आर्टिकल में अगर हम लोग देखें तो जो सबसे महत्वपूर्ण विषय बन जाता है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उन विषयों के अंदर प्रधानमंत्री की एक दिवसीय यात्रा यूनान पर जो हुई, उसमें जिन क्षेत्रों में समझौते उस पर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस किन क्षेत्रों में समझौता हुआ या किन क्षेत्रों में समझौता नहीं हुआ। अगर ऐसा कोई प्रश्न पूछा जाता है तो एक दिवसीय यूनान दौरे पर हमारे जो समझौते हुए हैं उनमें रक्षा साझेदारी को मजबूत किया जाएगा। तो एक तो क्या डिफेंस के क्षेत्र में हमारी कोई कोई वहां पर समझौता हुआ, बिल्कुल डिफेंस के क्षेत्र में रक्षा साझेदारी को हम लोग बढ़ाएंगे, डिफेंस के क्षेत्र में हम काम करेंगे। इसके अलावा आव्रजन और आवाजाही समझौते पर काम जल्दी पूरा होगा। तो कहीं ना कहीं यहां पर हमारे दोनों देशों के बीच में जो आवागमन है, आव्रजन हो चाहे आवाजाही समझौता हो, उसके ऊपर कार्य जल्दी पूरा कर लिया जाएगा। यह भी यहाँ यूनान यात्रा पर हमारा समझौता हुआ है। इसके अलावा न्यू टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में सहयोग करेंगे। तो दोनों देशों के बीच में जो न्यू टेक्नोलॉजी है, नई प्रौद्योगिकी है, उसके बीच में भी सहयोग आपस में बढ़ाया जाएगा। न्यू टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में सहयोग किया जाएगा। क्या एग्रीकल्चर के क्षेत्र में सहयोग पर समझौता हुआ? बिल्कुल, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में भी सहयोग देने पर आपस में समझौता हुआ है। तो कुल मिलाकर एग्रीकल्चर के क्षेत्र में, सैन्य क्षेत्र के अंदर, नई प्रौद्योगिकी के क्षेत्र के अंदर आव्रजन और आवाजाही में समझौता हुआ। और वहीं कहीं ना कहीं यह भी तय किया गया कि रणनीतिक साझेदारी के स्तर पर सहयोग को बढ़ाया जाएगा। तो रणनीतिक साझेदारी के स्तर पर भी आपसी सहयोग को हम बढ़ाएंगे। एक सुर में हमारी बात होगी, कहीं ना कहीं जो एक अघोषित तिकड़ी बन चुकी है उसको बैलेंस करने के लिए, एनकाउंटर कर, करने के लिए, काउंटर करने के लिए हमारी भी एक योजना बन चुकी है। इस संदर्भ में यूनान यात्रा महत्वपूर्ण रही। तो प्रधानमंत्री की एक दिवसीय यूनान यात्रा पर किन देश क्षेत्रों में समझते हुए ये प्रतियोगी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण बने रहेंगे। प्रतियोगी परीक्षा के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।